हेलो एवरीवन, प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको ये होमवर्क दिया था एंड आई होप आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश करी होगी और आज हम इसकी पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे, ठीक है। तो चलो बेटा स्टार्ट करते हैं। Insertion before a given node हमारे को करके दिखाना है, है ना। हमारे पास एक नोड होगी जिसमें वैल्यू होगी पाँच और हम उससे पहले एक नोड डालना चाहते हैं। लेट अस सपोज उसकी वैल्यू हम ले लेते हैं टू, ठीक है। ये डालना चाहते हैं, कैसे करें बेटा? देखो काम बड़ा आसान है। हम लोग कोशिश करेंगे कि एकदम पहले पहले तो वही बात है जैसे मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, कोर लॉजिक करेंगे फिर बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस करेंगे, ठीक है। चलो बेटा स्टार्ट करते हैं, कोर लॉजिक की तरफ आते हैं। ओके, हाँ, तो मैं इस स्लाइड की एक कॉपी बना लेता हूँ और वहां पे फिर आपसे बात करता हूँ। हाँ जी, तो सबसे पहला काम क्या होगा, है ना, ये हेड है सपोज कर लो, दिस इज आवर हेड, और <clears throat> बिल्कुल कोर लॉजिक करेंगे पहले कि करना क्या होगा। देखो ऑब्वियस ही बात है बेटा, ये जिस भी नोड की वैल्यू पांच है उससे पीछे आपको डालनी है। अब पीछे तो आप आ नहीं सकते, हमारे पास सिंगली लिंक लिस्ट है, डबली तो है नहीं कि पीछे भी आ जाए। तो एक बार अगर आप पांच वाली नोड पे आ गए तो उसके पीछे तो आप आ नहीं पाओगे, है ना। तो इसका मतलब क्या होना चाहिए कि हमारे को पीछे खड़े हो जाना चाहिए यहाँ पे, है ना, यहाँ पे खड़ा होना चाहिए और, और हमारे को यहाँ पे खड़े होके देखना चाहिए क्या अगले नोड की वैल्यू पांच है। बात समझ रहे हो? प्लीज पीछे तो मैं आ नहीं सकता, तो बेस्ट वे आउट क्या है कि मैं यहाँ खड़ा हो जाऊं, इस नोड पे खड़ा हो जाऊं। और ये क्या है बेटा, इसका नेक्स्ट वाला पार्ट है। तो सपोज कर लो अगर मैं पी पॉइंटर से इसको पॉइंट करवाता हूं तो मैं क्या बोलूंगा, पी के नेक्स्ट, पी का नेक्स्ट मतलब ये इस वाली नोड पे इसकी वैल्यू, पी के नेक्स्ट की वैल्यू पांच है क्या? अगर पांच होगी तो वहीं भी मेरे को लूप को बंद करना है। तो अल्टीमेटली मैं क्या बोलूंगा, नॉट इक्वल टू फाइव, है ना, और यहाँ लगा दूंगा while loop, while while P का नेक्स्ट का value is not equal to five, और हमारे को क्या करना है, P is equal to P का नेक्स्ट, ठीक है, P is equal to P का नेक्स्ट। ऐसे हम धीरे धीरे बढ़ाते जाएंगे। एंड ऑफ कोर्स वो सब बातें मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताई थी कि हम लोग फंक्शन ही बना रहे हैं, तो कोई बात नहीं, एक मिनट लगेगा बेटा, मैं पूरा फंक्शन आपके सामने बना ही देता हूँ। तो इंसर्ट नाम का हम फंक्शन रख लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे हम रख लेंगे स्ट्रक्ट नोड स्टार पी, और यहाँ पे एक एक्स वैल्यू लाऊंगा और एक वाई वैल्यू लाऊंगा, ठीक है, दो हम लेकर के आएंगे एक्स, या ऊपर से हमने वैल्यू पास करी होगी, है ना, तो या इस यहाँ फिर एक्स लिखना पड़ जाएगा। हम्म, क्या करें, चलो ये वैसे लाना तो ठीक ही है, है ना, तो हम वॉइड मेन फंक्शन में से हम ये कॉल करेंगे फंक्शन को, इंसर्ट को, है ना, इंसर्ट, और यहाँ से हेड पास करेंगे, और यहाँ से सपोज कर लो मैंने वैल्यू पाँच पास कर ली होगी कि, और यहाँ से मैंने से दो पास कर दी होगी कि नई वैल्यू हमारे को न्यू नोड जो इंसर्ट करनी है उसकी वैल्यू टू होनी चाहिए, और जो यू कैन से जिस नोड से पहले इंसर्ट करनी है उसकी वैल्यू पाँच होनी चाहिए। तो एक्स और वाई कर लिया तो फिर यहाँ पे आप वही लिख देंगे। तो एक्स के अंदर क्या आ गया होगा पाँच, और वाई के अंदर क्या आ गया होगा दो, और ये हेड पी, अल्टीमेटली पी और हेड दोनों के दोनों यहाँ पे खड़े होंगे, है ना, याद आ रहा होगा आई थिंक सब बातें मैंने आपको पहले बता रखी हैं, बार बार मुझे बोलना नहीं चाहिए। तो P is just like head only, है ना, तो हेड फर्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा है तो पी भी इसी फर्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा होगा। चलो तो फिर हम, हमने ये स्टेटमेंट भी आपको समझा दी, वाइल पी का नेक्स्ट का val is not equal to five, P is equal to P का नेक्स्ट, हम चलते चले जाएंगे, ठीक है। चलते चलते जब सब कुछ हो जाएगा तो अल्टीमेटली हम एग्जैक्ट नोड पे आकर खड़े हो जाएंगे और उससे अगली वाली नोड में वैल्यू पांच होगी। तो अब आप अपनी नई नोड बनाओ, है ना। तो हम क्या बोलेंगे, आ, से एक पी वन पॉइंटर ले लेते हैं, है ना, struct node star P one, नई नोड बनानी है ना, struct node star P one that is equal to struct node star hmm, malloc uh, size of struct node, ठीक है। आई होप ये याद आ रहा होगा, ये बिल्कुल फालतू की बातें हैं, सब आपको आती हैं, मेरे ख्याल से मुझे एक्सप्लेन नहीं करना चाहिए। मैंने नई नोड बना ली और P1 उसको पॉइंट कर रहा होगा, है ना। तो पिक्टोरियली कैसे दिखाएंगे, ये ये आ गया P1 pointer इसको पॉइंट करने के लिए। अच्छा जी, और अब हमारे को क्या करना है, पहले ये सीन चल रहा था तो अब हमारे को क्या करना है, P1 का ये पॉइंटर खाली है ना बेटा, तो सबसे पहला काम वो सब आपको अब तो आता ही है, इसमें अब कुछ है भी नहीं, इसको इधर पॉइंट करवाएंगे, है ना। तो हम क्या बोलेंगे, तो P1 की पहले तो ये करो P, और ये भी आ, लिख लेना कि इफ अगर P1 नल हुआ तो इसका मतलब क्या है कि मेमोरी नहीं बनी एंड वो सब मैं बातें नहीं लिख रहा, just to save the time, आप समझ पा रहे होगे। P1 में हमने देखो malloc क्या रिटर्न करेगा, नोड का पॉइंटर। अगर malloc ने नल रिटर्न कर दिया दैट मींस मेमोरी एलोकेट ही नहीं हुई, तो ऐसा भी हो सकता था। तो आप लिख सकते हो कि if P1 double is equal to null, है ना, memory not available and so वो सब लिख लेना। चलो मैं एक मिनट लगेगा लिख ही देता हूँ, जितनी देर में बोलूंगा उतनी देर में लिखा भी जाएगा, है ना। मेमोरी नॉट अवेलेबल, मिली नहीं आपको मेमोरी, तो फिर हम क्या करें। अच्छा जी, और नहीं तो अगर उसने रिटर्न नल नहीं किया, मतलब आपने उसको ने कोई ना कोई एड्रेस दे दिया आपको, तो एल्स में आकर के हम क्या लिखेंगे, है ना, तो एल्स में आकर के हम क्या लिखेंगे, P1 का val that is equal to two, ठीक है। उसके बाद फिर P1 का next that is equal to P का नेक्स्ट, और P का जो नेक्स्ट होगा that will be equal to P one. ये बिल्कुल वही कोडिंग है बेटा जो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताई थी। मेरे ख्याल से मेरे को इसमें बोलने की जरूरत भी नहीं होनी चाहिए। जब पी पॉइंटर यहाँ पे खड़ा ही है तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली यही तो लास्ट लेक्चर में हमने किया था, इंसर्शन आफ्टर अ नोड, तो वही तो बन गया है किस्म से। तो इस नोड के पीछे आपको नई नोड डालनी है, तो तो आपको पता ही था, एक नई नोड हमने बना ली, पी वन पॉइंटर उसको पॉइंट कर रहा होगा और फिर उसका हम इधर ले जाएंगे, इसका नेक्स्ट इधर ले जाएंगे, तो अब ये दोनों पॉइंटर इस नोड पे खड़े हैं, तो अब हम एक पॉइंटर हटा सकते हैं। तो अल्टीमेटली मैं ये हटा करके इधर शिफ्ट कर दूंगा, बस सो सिंपल हो गया काम खत्म। तो ये क्या हो गया, पी का next that is P one, और पी वन का नेक्स्ट पहले क्या लिखना है प्लीज ध्यान रखना है, पहले पी वन का नेक्स्ट ये लिखना है, क्योंकि अगर आपने इन दोनों लाइनों को स्वैप मार दिया तो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे। ये देखो, अगर इन दोनों लाइनों को स्वैप मार दिया तो पी का नेक्स्ट अगर आपने पहले ही पी वन कर दिया तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये पूरी जो बाद वाली लिंक लिस्ट है वो सारी लॉस्ट हो जाएगी, है ना, क्योंकि पहले पॉइंटर इधर आ जाएगा तो फिर ये पूरी लिंक लिस्ट गई। I hope ये सब बातें आपको पता है। मेरे ख्याल से मुझे बार बार बोल के लेक्चर को लंबा नहीं करना चाहिए, आप समझ पा रहे होगे, है ना। स्वैप नहीं कर सकते, बिल्कुल इसी सीक्वेंस में आपको लिखना होगा। That's it, हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है, मतलब in the sense core logic complete हो चुका है, है ना, कोर लॉजिक हमारा बन चुका है। तो मैं इसको छोटा कर देता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। अब हम बाकी बातें करेंगे, है ना, और आगे क्या होगा एंड सो ऑन, तो चेक करते हैं एक बार फटाफट से, है ना। तो जैसे हमने लास्ट लेक्चर में किया था, तो यहाँ पे बेटा कुछ गड़बड़ है या फर्स्ट क्लास चलता रहेगा? तो सबसे वही बेसिक बात सबसे पहले तो मैं यही करूंगा कि अगर आपको पांच वाली नोड मिली नहीं तो, है ना, अगर आपको पांच वाली नोड मिली नहीं तो आप क्या देख रहे हो, पी का नेक्स्ट का value is not equal to five. चलते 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 अल्टीमेटली सपोज कर लो आप सेकंड लास्ट नोड पे खड़े हो, यहाँ पे पी है, तो पी के नेक्स्ट का वैल्यू यहाँ पे देखा, सपोज कर लो यहाँ पे भी वैल्यू पांच नहीं मिली, तो अल्टीमेटली आप फिर P is equal to P का नेक्स्ट करोगे तो पी इस नोड पे आकर के खड़ा हो जाएगा, ठीक है। अब इस नोड पे खड़े होके, ये चलो मैं थोड़ा सा इसको बड़ा बना देता हूँ, ये लो इस नोड पे खड़ा है और आपको पता है बेटा क्या बोलोगे, पी का नेक्स्ट क्या है बेटा, ये तो नल है, पी का नेक्स्ट वाला पार्ट तो नल है, है ना, और उस पर वैल्यू देखने की कोशिश कर रहे हो, अगेन वही बात क्या, सेगमेंटेशन फॉल्ट, ठीक है। तो अगर आपको पांच वैल्यू वाली नोड मिली ही नहीं तो अल्टीमेटली सेगमेंटेशन फॉल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसमें क्या लिखेंगे, error, let me write it with another colour, error क्या होगा, if node having value 5 having value 5 is not present in linked list, then segmentation fault, segmentation fault at line 1 1 मैं इसको लेबल कर देता हूं, ठीक है। अच्छा जी, अब हम क्या कर सकते हैं, वही चीज इसकी कॉपी बनाता हूं, आगे बढ़ के आपसे बात करता हूं। हाँ जी, तो सेगमेंटेशन फॉल्ट से बचना है तो पी का नेक्स्ट का value is not equal to five, और जैसे यहाँ पे था बेटा ये ये नल हो रहा था ना, तो हमारे को ये ध्यान रखना पड़ेगा कि ये देखो जब पी यहाँ पे खड़ा है इसका नेक्स्ट नल है, वही हमारे को रुक जाना चाहिए ना, उसके आगे हम क्यों बढ़े, आगे जब कोई नोड ही नहीं है। तो अल्टीमेटली मेरे को क्या करना चाहिए था, पी का next is not equal to null, ऑफ कोर्स आप समझ पा रहे होगे, क्योंकि जैसे पी का नेक्स्ट नल होगा तो अल्टीमेटली हमारे को पी को वहीं रुकवा देना चाहिए। उसके आगे जब हम जाएँगे नहीं ना, उसके आगे पाँच नोड मिलने का कोई मतलब ही नहीं है। क्योंकि एक बात ये ध्यान रखो बेसिक सी कि हम पाँच वाली नोड की तलाश में हैं और उससे एक स्टेप पीछे खड़े होकर हम देख रहे हैं कि पाँच वाली नोड अगली है कि नहीं है। जब मैं बिल्कुल लास्ट नोड पे आकर के खड़ा हो चुका हूँ, उसके आगे कोई नोड ही नहीं है, तो फिर मैं आगे जाऊँ ही क्यों? बिल्कुल लॉजिकल बात है, समझ में आ रही है ना? ये पाँच वाली नोड है, है ना, इसके पीछे मैं खड़ा होके इसको देखने की कोशिश करता हूँ। तो जब मैं बिल्कुल लास्ट नोड पे आ चुका हूँ, ये देखो जैसे ये बिल्कुल लास्ट नोड है, तो उसके आगे जब कोई नोड ही नहीं है तो फिर मैं यहाँ खड़ा होके आगे देखूँ ही क्यों? आई होप आप समझ पा रहे होगे। बिल्कुल बिल्कुल बेसिक सा लॉजिक है। तो अब क्या करें, मेरे को यहाँ पे लिखना पड़ेगा, है ना। तो हम यहीं पे ही क्या डाल देंगे, है ना, पी का नेक्स्ट एंड एंड पी का next is not equal to null. But फिर वही बात जैसे मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था बेटा, पहले आप ये चेक करके आ जाओगे, फिर सेगमेंटेशन फॉल्ट हो जाएगा। तो बेटर है इसको इधर करो, इसको इधर करो, है ना। तो मेरे को इसको ज्यादा लंबा नहीं खींचना चाहिए, आप आई थिंक समझ पा रहे होगे। हम क्या करेंगे, इसको उठा करके इधर शिफ्ट करेंगे, है ना, क्योंकि पहले नल की चेकिंग करना ना बेटा, क्योंकि आप ये देखो, इस इसी समझ में आ रही है कि नहीं? P is equal to P का नेक्स्ट करते चले गए, चलते चलते जब P is equal to P का नेक्स्ट हम कर लिए तो हम बिल्कुल लास्ट नोड पे खड़े हो जाएँगे। लास्ट नोड पे खड़े होकर फिर आपने ये चेकिंग कर ली तो फिर फायदा ही क्या हुआ, है ना। तो फिर वही बात है, सेगमेंटेशन फॉल्ट आ जाएगा। तो बेटर है आप इसको इधर शिफ्ट करो, है ना। पहले आप ये चेक कर लो कि कहीं हम लास्ट नोड पे तो नहीं खड़े हैं, पहले आप इसकी चेकिंग करो, है ना। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। तो पहले आपको लास्ट नोड की चेकिंग करनी चाहिए कि हम लास्ट नोड पे खड़े हैं कि नहीं खड़े हैं। अगर लास्ट नोड पे खड़े हैं तो आप लूप तोड़ के वैसे ही बाहर आ जाओगे, ठीक है। आई होप आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है बेटा। अब मजे की बात क्या हुई कि जब हम लूप से बाहर आए हैं तो हमारे को एग्जैक्टली ये नहीं पता कि हम लास्ट नोड तक देख आए हैं, हमारे को पाँच नोड वाली वैल्यू मिली नहीं या फिर हमारे को मिली है, ये चीज नहीं पता लग रही। तो हमारे को अब यहाँ पे इसमें पूरा वही बात है, इफ स्टेटमेंट डालनी चाहिए, जैसे लास्ट लेक्चर में मैंने समझाया था आपको। Let me do it with pink colour, ठीक है। हर एक हर एक चेंजेस के लिए मैं अलग अलग कलर यूज करता जाऊँगा। तो अगर मैंने यहाँ पे बोल दिया इफ पी का नेक्स्ट, पी का नेक्स्ट का वैल्यू not equal to five, अगर आप ये चेक करने की कोशिश करोगे और बाय चांस पी नल निकला, हम लूप से बाहर आए थे पी नल के कारण, तो अल्टीमेटली आप वही बात है, आ, आगे देखने को, मतलब पी, पी तो नल नहीं है, सॉरी फॉर दैट, पी का नेक्स्ट नल है, है ना, पी तो नल नहीं है, पी तो लास्ट नोड पे खड़ा है, पी तो लास्ट नोड पे खड़ा है, पी का नेक्स्ट नल है, ये हमारे को पता है। मतलब ये जो पी है इसका जो नेक्स्ट वाला पार्ट है वो नल है, है ना। हाँ जी, तो अल्टीमेटली मैं क्या कहूँगा कि जब हमारे पास पी का नेक्स्ट नल है और आप यहाँ पे क्या चेक करो, पी का नेक्स्ट की वैल्यू, मतलब वही नल पे वैल्यू, वही फिर फंस जाओगे, तो फिर सेगमेंटेशन फॉल्ट आ जाएगा। तो इसलिए ढंग से यही लिखो, है ना। तो आप ऐसे लिखेंगे कि इफ पी का नेक्स्ट is not equal to null, वो नल नहीं है, इसका मतलब अल्टीमेटली आप इस इस कंडीशन से लूप से बाहर आए हो, है ना? दोनों में से कोई ना कोई तो फॉल्स हुई होगी तभी आप लूप से बाहर आए हो। तो अगर ये वाली कंडीशन को फॉल्स करके बाहर आए हो तो उसकी चेकिंग कैसे करोगे आप? प्लीज ये मत बोल देना पी का नेक्स्ट का val double is equal to five, बार बार बता रहा हूँ, पी का नेक्स्ट का val double is equal to five आप चेक करने की कोशिश करोगे, और बाय चांस अगर आप इस कंडीशन से बाहर आए थे तो आप पी का नेक्स्ट तो ऑलरेडी नल था, तो आप नल पे वैल्यू देख रहे हो, फिर सेगमेंटेशन फॉल्ट में फंस जाओगे। तो इसलिए ढंग से लिखना पी का next not equal to null, है ना? इफ पी का next is not equal to null, इसका मतलब क्या हुआ, हम आगे आकर के ये सारा काम करेंगे, ठीक है? तो ये पूरा इफ कंडीशन में हम सारा डाल देंगे, ठीक है? और ये एरर वाली बात मैं यहाँ से हटा देता हूँ एक बारी, इसको थोड़ा नीचे कर देते हैं, देखते हैं अगर अभी भी कुछ ना कुछ तो एरर्स होंगे ही, उनको हमारे को सॉर्ट आउट करना है, तो स्लोली स्लोली करते जाएंगे चीजों को। हाँ अब बात करते हैं बेटा आराम से। अब देखो जरा ध्यान से क्या चल रहा है अब हमारे पास। ये हमने ये लिख लिया पी का next is not equal to null, मतलब अल्टीमेटली कुछ ना कुछ था तो कुछ ना कुछ था तो वही पांच ही रहा होगा, तभी तो आप लूप से बाहर आए हो, है ना? तो ये आप समझ पा रहे हो ना बेटा, ये लूप का स्कोप ये एक लाइन का है, इससे अगली लाइन तो हमारे पास अपनी है, ठीक है, मतलब ये लूप से बाहर है, ठीक है। लूप का स्कोप एक लाइन का, और ये रही उसकी एक लाइन, ये बाय डिफॉल्ट आपको पता है, और ये इफ कंडीशन लूप से बाहर है, ठीक है। अब एक किस्म से हमने ये तो बचा लिया कि अगर अगर हम एंड तक आगे पांच नहीं मिला तो हम सारा काम कर जाएंगे। अब आप जरा मुझे बताओ, फिर वही कहानी करने की कोशिश करेंगे कि अगर Linked list खाली हुई तो क्या करें, बिल्कुल ही खाली हुई या एक ही नोड हुई तो क्या करें, वो सब चलता है कि नहीं चलता वो भी सारा देखना पड़ेगा, जैसे हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। और मजे की बात बताऊं बेटा, मैं यहीं से आपको देख करके बताऊंगा कि अगर Linked list खाली होगी तो, तो ऑफकोर्स चलना ही नहीं है, तो आप सबसे पहले तो वही चेकिंग कर लेना कि if P is equal to null और वो सब। तो इस पूरे कोड को आप नीचे शिफ्ट करो और सबसे पहला काम वही करोगे, Linked list खाली है अगर तो हटाओ, है ना। If p is equal to null print f लिख देंगे कि Linked list एम्प्टी, है ना। इफ पी डबल इज, इसको थोड़ा सा पेन को भी मैं थोड़ा सा वो कर लेता हूं ताकि थोड़ा सा ठीक सा चले। हाँ, if p double is equal to null print f link list empty, ठीक है। शॉर्ट में लिखता हूं मैं, आप समझते होगे। P is equal to null हुआ तो Linked list हमारी एम्प्टी है और हमारे को कुछ करने की जरूरत नहीं है। अच्छा जी, फिर सारा ये काम एल्स में करेंगे। अच्छा एक बात ये भी देखो, एल्स में अब एक नोड की कहानी भी मैं आपको यही बता देता हूं। आप कॉमन सेंस से सोचो, पांच नोड है, उससे पिछली वाली नोड पे खड़े होकर के आप देखते हो कि अगली नोड पांच है क्या, मतलब जो भी नोड है आप उससे अगली नोड पे जाकर के देखते हो कि क्या उसमें पांच है या नहीं है, मतलब कम से कम दो नोड Linked list में होनी चाहिए। लॉजिक पकड़ में आ रहा है? मैं ये कह रहा हूं बेटा, जो भी पांच वाले नोड, नोड है उससे पिछले पे नोड पे आप खड़े होते हो, या फिर आप ऐसे समझ लो कि जिस नोड पे आप खड़े हो उससे अगली नोड की चेकिंग कर रहे हो कि वो पांच है या नहीं है, आप ये काम कर रहे हो ना। मतलब कॉमन सेंस से सोचो, दो नोड तो होनी चाहिए Linked list में। अगर नोड ही एक हुई तो तुम खुद वहीं फंस गए, बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही है? एक ही नोड होगी तो हम तो फंस गए। तो इसका मतलब क्या होगा, आपको फिर यहाँ पे अलग से लॉजिक लिखना पड़ेगा। तो आपको अब एक नोड हुई वो कैसे पता लगेगा? ऑफ कोर्स पी का नेक्स्ट नल होगा, क्योंकि हेड, अगर हेड जिस नोड को पॉइंट कर रहा है वो, वो तो नल नहीं है, मतलब हेड जहाँ पे है वो नल नहीं है, तभी तो हमने बोल दिया ना कि एल्स में पार्ट में आप कब आओगे, P is equal to null नहीं निकला तभी आप यहाँ पे आए हो, P is equal to null नहीं, नल नहीं निकला मतलब Linked List एम्प्टी तो नहीं है, तो मतलब अगर सिर्फ एक नोड होगी तो उसकी चेकिंग मेरे को करानी है। तो एक नोड की चेकिंग कैसे होगी? ऑफ कोर्स पी अगर यहाँ पॉइंट कर रहा है तो उसका नेक्स्ट नल होना चाहिए था, वो आप बेसिक सी बात आप समझ पा रहे होगे। तो मैं यही लिखूंगा एल्स इफ पी का next is equal to null. अगर पी का नेक्स्ट नल है मतलब सिंगल नोड है, और अब आपको क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि आ, क्या वैल्यू है उसमें, है ना। हाँ अच्छा, एक ये काम भी हम कर सकते हैं कि वैल्यू चेक कर लो, है ना, क्या पता पहली नोड की वैल्यू पांच निकली तो, ये बात भी समझ लो, अगर पहली नोड की वैल्यू पांच निकलेगी तो भी हमारा प्रोग्राम फेल होना है, डेड श्योर है, डेड श्योर है हमारा प्रोग्राम फेल होना है, बेशक से उसमें चाहे एक लाख एक नोड्स हो, अगर पहली नोड की ही वैल्यू पांच निकली तो आप बेटा फंसोगे, है ना। क्यों? क्योंकि आप बेसिकली देखा जाए तो आप उसकी चेकिंग कर ही नहीं रहे हो। आप क्या कह रहे हो, पी का next is not equal to null and P का नेक्स्ट का value is not equal to five, है ना। तो मतलब आप पी के नेक्स्ट की वैल्यू देखने की कोशिश करो, पहली नोड की तो आपने चेकिंग ही नहीं करी कि पहली नोड में वैल्यू क्या है, ध्यान से देखने की कोशिश करो। बात समझ में आ रही है? जहां पे पी खड़ा है, जहां पे पी खड़ा है, आप, आप क्या कर रहे हो, मतलब जहां पे हेड है वहीं पे पी है, तो आप उसके नेक्स्ट की वैल्यू से शुरू कर रहे हो, मतलब आपने फर्स्ट नोड को तो ऑलरेडी मिस कर दिया है। बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही है? जो भी फर्स्ट नोड होगी आप उसको ऑलरेडी मिस कर चुके हो। अगर नहीं समझ में आ रहा तो लो मैं एक बार आपको डायग्राम बना के दिखा देता हूँ, मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो बेटा, ये हमारी पूरी Linked List होगी और इनिशियली हेड हमारा यहाँ पे पॉइंट कर रहा होगा, पी पॉइंटर भी आप यहाँ पे ले आए हो, और अब आप लूप में क्या कह रहे हो, पी का नेक्स्ट का val is not equal to five, ऐसे कह रहे हो ना। तो पी का नेक्स्ट का वैल मतलब इस नोड की वैल्यू तो आप चेक कर रहे हो, इस नोड की तो आपने वैल्यू नहीं चेक करी जब द वेरी फर्स्ट नोड थी। तो अगर द वेरी फर्स्ट नोड में ही वैल्यू पांच हुई तो क्या करें, बात समझ आ रही है? और इनडायरेक्टली वही कहानी बन जाएगी कि अगर एक अकेली नोड हुई और उसकी वैल्यू पांच निकल आई तो क्या करें, बात समझ में आ रही है? मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली दोनों केसेस लिंक हो जाएंगे। तो मैं आपको ऐसे समझाता हूं, मैं सीधा यहाँ पे ये करने के बजाय पी का next is equal to null करने के बजाय मैं यहाँ पे ऐसे लिख देता हूं कि इफ पी का वेल इनिशियली पी का value is equal to five, खुद ही वैल्यू फाइव निकल आई, मतलब पहली पे ही वैल्यू पांच निकल आई, तो क्या करेंगे, तो वही वो क्या केस हो जाएगा, इंसर्शन एट द बिगिनिंग का केस हो जाएगा, वही कॉपी पेस्ट मार देना, आपका काम खत्म हो जाएगा। तो हमने क्या बोला, else if P value is equal to five, मतलब फर्स्ट नोड की वैल्यू फाइव निकल आई, तो क्या करना है, तो क्या करना है, तो हम क्या करेंगे बेटा, सीधी सी बात है, ये, नीचे हम यहाँ पे आकर के लिख देंगे क्या, पी, वो, वो नोड बनाएंगे, है ना, नोड बनाएंगे, तो struct node star P one, ये एक बार लिख लेता हूं।
और एल्स पार्ट भी लाना है ना, है ना, तो ठीक है कोई बात नहीं, मैं इसको पूरे को नीचे कर लेता हूँ और कोशिश करता हूँ कि काम चल जाए हमारा, और छोटा कर लेते हैं एक बार, पूरा पार्ट नीचे खिसकाते हैं और यहाँ से स्ट्रक्ट नोड यहाँ तक, चलो दो तीन लाइनें और ले लेते हैं, कॉपी करके ले चलते हैं ऊपर। हाँ जी, तो else if p val is equal to five, तो आपको क्या करना होगा, आप नई नोड बनाएँगे, ये देख लो आराम से, ठीक है, नई नई नोड बनाएँगे और if P one double is equal to null हो जाएगा तो अल्टीमेटली हम क्या देंगे, मेमोरी अवेलेबल नहीं है, और नहीं तो क्या करेंगे, एल्स में आकर के क्या कहेंगे, पी का वैल टू कर लेंगे और पी का नेक्स्ट, मतलब पी वन का है ना, पी वन का next that will be equal to P का नेक्स्ट, हाँ बिल्कुल ठीक है, और यही चीज हो जानी है, है ना, और साथ में पी का next is equal to P one, बस ठीक है। तो ये हम कर देंगे काम, तो हमारा अल्टीमेटली यू कैन से ये कंप्लीट हो जाएगा। एक, एक बार फिर भी मैं चेक कर लेता हूँ, जैसे एक ही नोड थी, ठीक है, तो हेड भी हमारा वहीं पे ही पॉइंट कर रहा था, है ना, और हमारा पी भी वहीं पे ही पॉइंट कर रहा था। अब इंसर्शन एट द बिगनिंग का केस लगाना है, इसका मतलब आपने क्या किया, एक नई नोड बनाई और P1 is the pointer to that new node, उसमें वैल्यू मैंने टू डाल दी। टू डालने के बाद अब P1 का नेक्स्ट तो खाली था ना बेटा, तो आप क्या करेंगे, P1 का next that will be equal to P और हेड P1 पे चला जाएगा, ठीक है। हेड को ले जाओ या P को ले जाओ P1 पे, वो एक ही बात है, जैसे जहां जो करना है आप वो कर सकते हो। वो तो खैर फंक्शन की बात है, उसको आप एक्सपेंड कर लोगे, मैं इसमें ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, तो that is entirely your choice, आप क्या करना चाह रहे हो। तो हम क्या करेंगे कि P1 का नेक्स्ट पे हेड ले आएंगे, है ना, हाँ वही बात है, P1 का next is equal to P करना पड़ेगा, है ना, P1 का next that will be equal to P, ठीक है, P1 का next that will be equal to P and P का नेक्स्ट, P1 का next that will be equal to P या हेड जो मर्जी बोल दो, और हेड को हम P1 पे ले जाएंगे, हेड को P1 पे ले जाओ या P को P1 पे ले जाओ, जहां जो करना है कर लो, आपकी इच्छा है। P is equal to P one कर लो, है ना, या हेड ही कर दो बेशक से, है ना। अगर आप कहते हो कि सर हेड से ही हम पहचान कर रहे हैं Linked List की, तो आप हेड वाली पहचान भी कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक, ठीक है बेटा। चलो आगे देखते हैं। हाँ जी, तो अब मैं इसको एक बार छोटा करता हूँ और एक बार आपको दिखा देता हूँ कि कहीं कुछ और गड़बड़ तो नहीं है। इन, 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 हमने इंसर्ट फंक्शन बनाया और उसमें हमने बोल दिया कि अगर p नल है तो Linked List एम्प्टी हो जाएगी, है ना। और यहाँ पे अगर p की वैल्यू फाइव होगी, मतलब पहली नोड की वैल्यू फाइव होगी, तो हम ये सारी कहानी करेंगे और फिर फाइनली एल्स में आकर के ये काम करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एल्स, तो अल्टीमेटली if, फिर एल्स if, else if में ये पूरा आ गया।
ठीक है, ब्रैकेट वगैरह प्लीज आप अपने आप देख लेना, मैं सिर्फ लॉजिक समझा रहा हूँ आपको, पूरी कोडिंग प्रोग्रामिंग तो नहीं करवा रहा ना, मैं प्रोग्राम तो नहीं बनवा रहा सी का, है ना, प्लीज ये सब आप अपने आप देख लेना। तो मैंने, मैं फिर भी आपको हिंट दे रहा हूँ, इफ में ये हो गया सीधा, फिर उसके नीचे उसका एल्स if आया, है ना, इफ के नीचे एल्स if आया और उसमें हमने बोल दिया पी की वैल्यू फाइव है क्या, अगर पी की वैल्यू फाइव है तो फिर हमने ये सारी कहानी करनी है, और एल्स में आकर क्या करना है कि अगर पी की वैल्यू फाइव नहीं निकली है तभी आप एल्स में आओगे, और फिर आप ये सारी पूरी अपना कोर लॉजिक, लॉजिक चलाते हो कि इफ पी का next is not equal to null and P का नेक्स्ट का value is not equal to five, P is equal to P का नेक्स्ट करते जाएँगे एंड सो ऑन। ठीक है, अभी बिल्कुल फर्स्ट क्लास चलेगा। अब ये बात भी समझ लो कि अगर सिर्फ एक मात्र अकेली नोड हुई और उसकी वैल्यू पाँच ना निकली तो भी आप एल्स में ही आओगे। ये बात समझ पा रहे हो कि अगर Linked List में सिर्फ और सिर्फ एक इकलौती नोड है और इसकी वैल्यू से छह है और अगला यहाँ पे क्या रखा हुआ है नल, और हेड हमारा कहाँ पॉइंट कर रहा है यहाँ पे, तो अल्टीमेटली आपने क्या किया, पी भी यहीं पे पॉइंट करने आ गया ना, क्योंकि हमने तो फंक्शन को कॉल ऐसे किया था। ठीक है, हेड और पी दोनों यहीं पॉइंट कर रहे हैं ना। अब आओ आप नीचे देखो, अब आपने क्या बोला, P is equal to null है क्या, नहीं बेटा ये तो नोड को पॉइंट कर रहा है। एल से पी के वैल्यू पाँच है क्या, नहीं बेटा पाँच भी नहीं है, तो आप सीधा एल्स में आओगे, बड़े वाले एल्स में आओगे। और यहाँ पे कोर लॉजिक में आप बोलोगे कि पी का next is not equal to null है, लेकिन आपने देखा तो पी का नेक्स्ट तो नल है, है कि नहीं, पी का नेक्स्ट तो नल है, तो ठीक है जी पी का नेक्स्ट नल है, तो हम अल्टीमेटली क्या करेंगे, ये लूप टूट जाएगी, लूप टूट जाएगी और अब आप क्या बोलोगे, इफ पी का next is not equal to null, तो ये सारी कहानी थी, है ना, तो ये सारी कहानी थी, तो मतलब बट पी का नेक्स्ट तो नल था, तो फिर उसके लिए आपको बस एक मैसेज देना होगा कि नोड फाइव नॉट फाउंड, है ना, या node having value five not found, तो वो मैं लिख देता हूँ, वो मैं लिखना भूल गया हूँ, तो वो मैं लिख देता हूँ, है ना। यही चीज है, बस बार बार चीजों को देखते रहते हैं तो हमारे को पता लगता रहता है। हाँ जी, तो इफ वाली कहानी ये होगी। अब इसी के नीचे इसका एल्स में आप लिख दोगे क्या, printf node having value five not found, बस node having value five not found, ठीक है, बस ये हो गया हमारा काम खत्म, फाइनली हमारा ये ओवर हो गया। ठीक है, अच्छा जी, तो ये इफ था, तो ये इफ की ब्रैकेट बंद हुई है, एल्स की ब्रैकेट, हाँ बस ठीक है। फाइनली आप ये ब्रैकेट ब्रैकेट प्लीज आप अपने मैच कर लेना बेटा, मैं बार बार बता रहा हूँ, it will simply waste my time also and your time also. हम प्रोग्रामिंग नहीं कर रहे, हम एल्गोरिथम कर रहे हैं, ठीक है। प्रोग्रामिंग करनी है तो आप जानते हो, मैंने सारा तो लिख दिया, अब ब्रैकेट ब्रैकेट मैच तो आप अपने आप कर लोगे, इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। I should not waste time here. Basic idea आपको कंट्रोल फ्लो समझ में आ चुका है। वॉइड मेन से आपने फंक्शन को कॉल किया, फंक्शन को कॉल करते हमने सीधा मैं फंक्शन पे कंट्रोल लिया, मैंने तो मेन की ब्रैकेट वगैरह भी बंद नहीं करी, आप समझ पा रहे होगे, है ना, और सीधा अपना यहाँ पे आकर के काम शुरू कर लिया, है ना। तो आई होप ठीक है, और ज्यादा मेरे ख्याल से मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब ये एकदम एरर फ्री प्रोग्राम है, आप चेक कर सकते हो, है ना, यहाँ पे अब कोई भी परेशानी नहीं है। तो एक नोड होगी उसको भी हैंडल कर लेगा, सिंगल नोड हुई उसकी वैल्यू पाँच निकली उसको भी हैंडल कर लेगा, और अगर सिंगल नोड निकली जिसकी वैल्यू पाँच ना हुई उसको भी हैंडल कर लेगा, मल्टीपल नोड्स हुई, है ना, तो वो तो हैंडल हम कर ही रहे थे, और अगर हो सकता था कि मल्टीपल नोड्स हुई और पहली नोड की वैल्यू पाँच निकल आई उसको भी हैंडल कर रहे हैं हम यहाँ पे, है ना, ये आप समझ पा रहे होगे। ये इधर ये जो हमने करी थी, कहाँ गया वो, हम्म, हाँ, else if p val is equal to five, ये, ये तो मतलब अगर फर्स्ट नोड की वैल्यू पाँच हुई उसको भी ये प्रॉपर हैंडल कर रहा है, है ना। और इनफैक्ट वही आख-, आखिरी नोड हुई तो भी हमारे को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम तो बस वही, अ, पॉइंटर्स को इधर उधर शिफ्ट कर रहे हैं और तो कुछ नहीं कर रहे। आई होप आप समझ पा रहे हो कि मेरे ख्याल में मुझे ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। आप इस प्रोग्राम को पूरा नोट डाउन कर सकते हो। अगर आपको दिक्कत है तो लो मैं बड़ा करके दिखा देता हूँ, आप नोट डाउन करते जाना। लो बेटा यहाँ तक कर लो नोट डाउन, उसके बाद फिर ये एल्स वाला पार्ट यहाँ तक कर लो, और ये जो बचा हुआ था ये भी कर लो, ठीक है। चलो हो गया भाई, ठीक है, दैट्स इट। अच्छा एक और बढ़िया वे आउट है इसके लिए, मैं आपको एक और वे दिखाता हूँ, another way, another way logic भी समझा देता हूँ, और चलो देखता हूँ अगर टाइम बचेगा तो थोड़ा सा कोडिंग भी कर दूंगा। देखो वे क्या है, देखो हमारे पास वही Linked List है, ठीक है, और हम क्या करेंगे, इंसर्शन बिफोर नोड ही करना है हमारे को, जिसकी वैल्यू पांच है और एक नई नोड डालनी है दो वाली। सपोज कर लो यहाँ पे पांच है, तो यहाँ पे सबसे पहले कौन होगा, हेड पॉइंट कर रहा होगा, तो एक पी पॉइंटर भी ले आएंगे जो यहाँ पॉइंट कर रहा होता था, है ना। अब हम क्या करेंगे, पी के साथ साथ एक पी वन पॉइंटर और रखते हैं। तो हम क्या करेंगे ना, उनको साथ साथ चलाएंगे, मतलब इन द सेंस एक पी वन पॉइंटर होगा जो इनिशियली कहीं पॉइंट नहीं कर रहा होगा, इनिशियली हम उसमें रखेंगे नल, ठीक है, एन एन का मतलब नल, और पी कहाँ पॉइंट कर रहा होगा, हेड जहां पे पॉइंट कर रहा था वहीं पे, मतलब फर्स्ट नोड को। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम देखेंगे क्या पी की वैल्यू फाइव है। अब बोलोगे नहीं, पी की वैल्यू तो फाइव नहीं है, तो ठीक है जी, हम पी को आगे बढ़ाएंगे, P is equal to P का नेक्स्ट, और जहां पे पी पॉइंट कर रहा था ना वहां पे मैं पी वन को ले आऊंगा। अच्छा फिर मैं यहाँ पे आकर देखूंगा क्या पी की वैल्यू पांच है, नहीं, तो फिर आप पी को आगे शिफ्ट करेंगे, और आगे शिफ्ट करने के बाद फिर ये जो पी वन पॉइंटर था उसको इधर ले आएंगे, मतलब पी और पी वन के बीच में एक का गैप रहेगा। अब आपको पता लग गया कि हाँ जी पी की वैल्यू पांच है, तो अल्टीमेटली उसके पीछे कौन खड़ा होगा बेटा, पी वन खड़ा होगा, ये आप देख पा रहे हो, है ना मजा। तो इस तरीके से भी आप कर सकते थे। तो दो पॉइंटर ले लेना, इनिशियली पहले वाले पॉइंटर में नल रखना, मतलब जो, जो पीछे चलेगा और आगे वाला वो हमारे पास पी होगा ही होगा, तो पी आगे आगे बढ़ता जाएगा और हम उसकी वैल्यू देखते जाएंगे पांच आती है कि नहीं। प्लीज ध्यान रखना, पी कहाँ खड़ा होगा, यहाँ पे खड़ा होगा, और पी वन कहाँ पे खड़ा होगा, यहाँ पे खड़ा होगा, ये मेरे को चाहिए था, और पी वन के हिसाब से मैं अपना सारा काम कर लूंगा जो भी करना होगा, ठीक है। हाँ, बट मेन कंडीशन जो लूप चलेगी वो किसके अकॉर्डिंग चल रही है, वो बेटा पी के अकॉर्डिंग चल रही है, ये बात भी आप समझ पा रहे होगे। तो अब मेरे को जरा फटाफट से कोर लॉजिक लिखवा दो तो मैं समझ जाऊंगा आपके कंसेप्ट एकदम फर्स्ट क्लास है और आपको क्लैरिटी आ गई है काम में। कोर लॉजिक क्या बनेगा बेटा, अब मैं बार बार वो सब फंक्शन वंक्शन लिख के टाइम पास नहीं करना चाहता, है ना, मैं बस आपको फटाफट से कोर लॉजिक, लॉजिक लिख के दिखाता हूं। तो हम क्या बोलेंगे, वाइल, क्योंकि हमारे को पी की चाहिए ना वैल्यू, तो हम क्या कहेंगे, P val is not equal to five, ठीक है, P is equal to P का नेक्स्ट। ऐसे तो खाली पी बढ़ता जाएगा, लेकिन पी वन को भी तो लेकर के चलना है ना, तो हम सबसे पहले ऊपर पी वन को नल रखेंगे, पी वन में नल रखेंगे, और फिर अल्टीमेटली पी वैल्यू अगर पांच नहीं निकली है तो पी वन के अंदर सबसे पहले हम पी की वैल्यू डालेंगे, ताकि पी वन और पी दोनों एक जगह पे आ जाएं, और फिर पी को मैं आगे शिफ्ट मार दूंगा, तो P is equal to P का नेक्स्ट कर देंगे। दोनों लाइनों को स्वैप मत कर देना, बहुत बुरे फंस जाओगे, क्योंकि आप पी को चेंज कर लोगे फिर पी वन भी वहीं आके खड़ा हो जाएगा, जो कि बड़ी मुसीबत है। आप कॉमन सेंस समझ पा रहे होगे, मैं बार बार बोल के टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। दोनों लाइनों को स्वैप नहीं करना, जैसे लिखा है बिल्कुल उसी सीक्वेंस में लिखना है। पहले P one is equal to P और उसके बाद फिर P is equal to P का नेक्स्ट।
आई होप आप समझ पा रहे हो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, मैं ज़्यादा यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। ठीक है बेटा, तो ये सब चलाते रहेंगे। हाँ, बट अल्टीमेटली होगा क्या, अगर बाय चांस लास्ट नोड पे आप खड़े हो और यहाँ पे भी पाँच नहीं मिला तो फिर आप क्या करोगे, P is equal to P connect कर दोगे और फिर वही बात है सेगमेंटेशन फॉल्ट हो जाएगा एंड सो ऑन। तो वही फालतू की बातें हैं, तो आप मेरे ख्याल से समझ पा रहे होगे। यहीं पे हम क्या कंडीशन डालेंगे, क्योंकि पी इस पे आ रहा है ना, पाँच पल्ली पे आ रहा है, तो जब पी लास्ट नोड पे खड़ा होगा तो उसके आगे हम एक बढ़ा देंगे, हमारे को दिक्कत नहीं है। बेशक से आप यहीं पे रुक जाओ, बट यहाँ पे रुकोगे कैसे, है ना। तो आप बेशक से यहाँ रुकना चाहते हो तो आप लिख सकते थे कि पी का next is not equal to null, ठीक है। आप चाहते हो तो ऐसे भी रुक सकते थे क्योंकि यहीं पे पी रुक जाए लास्ट नोड पे, और सेकंड लास्ट नोड पे हमारा पी वन खड़ा रहेगा। ऑफ कोर्स आप समझ पा रहे हो, तो हम लूप से बाहर आ जाएँगे। या फिर आप चाहो तो p is equal to null करके भी बाहर आ सकते, मतलब p is not equal to null करके भी आ सकते थे। तो मतलब p अल्टीमेटली यहाँ पे हो जाएगा जब p, p नल पे होगा और पी वन हमारे यहाँ पे खड़ा हो जाएगा। तो वो तुम्हारी इच्छा है, जैसे करना चाहते हो आप वो कर सकते हो, ठीक है। हम, हम चल p के हिसाब से रहे हैं, तो it's all up to you. अगर p का next is not equal to null, null रखोगे तो ठीक है, एक स्टेप आप Linked list का बचा गए हो कि आप पीछे यहाँ पे खड़े हो, बिल्कुल लास्ट नोड पे खड़े हो, क्योंकि यहाँ पे p का नेक्स्ट नल होगा तो हम यहीं रुक जाएँगे, ठीक है ना। और नहीं तो आप क्या कर सकते हो कि p को पूरा आगे भी लेके जा सकते हो, it's all up to you, है ना, योर चॉइस। तो इसी से मिलता जुलता मैं यहाँ पे ये भी लिख देता हूँ, या तो ये काम कर लेना या फिर आप क्या कर सकते हो, p का p is not equal to null, ठीक है, ये भी आप कर सकते हो। It's all up to you, आप क्या करना चाहते हो, ठीक है। बट लॉजिक फिर ऑफकोर्स आगे जो बढ़ाओगे वो वो थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा काम, है ना। हाँ जी, तो ठीक है, पहले मैं इससे समझाता हूँ। तो हम क्या करना चाहते हैं, हम देख रहे हैं कि p की वैल्यू फाइव है और साथ साथ p का next is not equal to null. अच्छा, ये लेकिन यहाँ पे ना एक जगह यहाँ पे हम एक इस चक्कर में फंस सकते हैं कि अगर लास्ट नोड इटसेल्फ की वैल्यू पांच निकली तो आप देखोगे कि हाँ, पर ठीक है, अगर लास्ट नोड की वैल्यू भी पांच निकली होगी तो p का वैल्यू आप देख रहे हो not equal to five, but p की वैल्यू फाइव आ जाएगी तो आप लूप से पहले ही बाहर आ जाओगे, है ना। तो जैसे ही p की वैल्यू फाइव मिलेगी आप, आप लूप से बाहर आ जाओगे, है ना। तो अगर बे-, बेशक से वो लास्ट नोड भी हुई तो भी हमारे को दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हाँ, तो चलेगा, फर्स्ट क्लास चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों में से आपको जो इच्छा, इच्छा कर रही है आप वो चला सकते हो। अल्टीमेटली अब आप बाहर आकर के क्या करेंगे, अब हमारे को नहीं पता बेटा आप बाहर आए कैसे हो, है ना। पी की वैल्यू पांच दे करके आए हो या पी का नेक्स्ट नल दे करके आए हो, दोनों में से किसी भी केसेस से आ सकते हो बाहर। तो आप सपोज कर लो कि हम पी की वैल्यू पांच दे करके बाहर आए हैं, तो हम कैसे चेकिंग करेंगे। अब नीचे आपकी इच्छा है, अब आप चेकिंग कर सकते हो। क्या बोलोगे, इफ पी का val double is equal to five, यहाँ पे आप ये चीज लिख सकते हो। डीप की बात बोलूंगा, ध्यान से सुनना।
P का वैल्यू फाइव मैं यहाँ पे आराम से लिख सकता हूँ। रीजन बीइंग कि हमने पी का next is not equal to null check किया है। मतलब अल्टीमेटली पी जहाँ पे पॉइंट कर रहा है, वो एक नोड ही है। वो हवा में नहीं है। पी जहाँ पे पॉइंट कर रहा है, वो नोड ही है। आप समझ पा रहे हो लास्ट नोड पे खड़े होगे वर्स्ट केस में और क्या होगा? ठीक है? और यहाँ पे आप चेक कर रहे हो क्या पी की वैल्यू फाइव है? तो ठीक है मतलब मेन बात क्या है कि सेगमेंटेशन फॉल्ट नहीं आएगा। बट अगर आपने यहाँ पे चेकिंग करी यही चीज़ तो आप बहुत बुरे फंसोगे, क्योंकि यहाँ पे अब हमारे को नहीं पता ना हम दोनों में से किस वे से बाहर आए हैं। तो अगर आपने यहाँ पे चेकिंग कर मारी कि इफ़ पी का value double is equal to five तो हो सकता है बेटा ये सेगमेंटेशन फॉल्ट दे दे आपको। क्योंकि हो सकता था P is equal to null से बाहर आए हो। दिक्कत में फंस जाओगे, है ना? तो ये ये तरीका यहाँ नहीं चलेगा बट यहाँ पे चल जाएगा। एक छोटा सा माइन्यूट डिफरेंस और कुछ नहीं। तो आप बोलोगे if P value is equal to five हाँ जी, है तो होगी तो हम क्या करेंगे वही नोड नहीं बना लेंगे, है ना? तो लिख देते हैं struct node star P one that is equal to struct node star struct node size of या malloc malloc पहले लिखना पड़ेगा। Malloc size of struct थोड़ा सा इसको नीचे ही कर देते हैं वैसे तो। इधर। हाँ जी। ठीक है बेटा तो अल्टीमेटली P1 में आ गया, वही फालतू की बात है प्लीज़ मेरे से मत लिखवाओ P1 is equal to null होगा तो हम मेमोरी not found and और वो सब बोल के भाग जाएँगे। मैं सिर्फ़ टाइम बचाना चाहता हूँ बेटा, से वीडियो बहुत लंबे लंबे खींचते जाएँगे। हाँ जी तो नई नोड तैयार कर लेनी है। नोड तैयार करने के बाद अब हम क्या करेंगे? हम्म तो जब P की वैल्यू फाइव मिली है आपको, है ना? P पे वैल्यू फाइव मिली है तो ऑफकोर्स आप समझ पा रहे हो कि P1 उसके पीछे खड़ा है तो बस वहीं पे आपको नई अब क्या अच्छा P1 तो मैं ले चुका था ना तो P2 ले लेते हैं इसको तो P2 है ना? अच्छा तो अब मैं क्या बोलूँगा P2 का जो नेक्स्ट होगा that will be equal to P1 का नेक्स्ट इमेजिन आप कर पा रहे होगे, इसमें कुछ है नहीं, और P1 का next that will be equal to P2 बस ये लाइन लिखते हैं आपका काम खत्म है। क्या बोलोगे आप? P2 का जो नेक्स्ट होगा, नई नोड आपने बना ली है P2 P2 उसको पॉइंट कर रहा होगा और उसमें वैल्यू दो डालनी थी तो आप प्लीज़ वो वैल्यू दो डाल लेना, वो मैं डालना भूल गया हूँ। तो आप यहाँ डाल सकते थे P2 val is equal to two ठीक है? तो लो जी वैल्यू दो डल गई। अब दो डलने के बाद अब आपको क्या करना है? P1 कहाँ था? पीछे था ना? हाँ जी तो P1 का P1 का नेक्स्ट P2 मत कर देना बार बार मैं बताता हूँ। सबसे पहले इसको इसको इधर करना है। मतलब ये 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 कौन है नोड? P1 का नेक्स्ट है। तो P2 का next that is equal to P1 का नेक्स्ट और P1 का next is equal to P2 बस, ये हमने लिखा हुआ है। ऑफ़ कोर्स आप समझ पा रहे हो हमारा काम खत्म हो गया।
ठीक है बेटा, ये हो गया हमारा कोर लॉजिक की कहानी एकदम। ठीक है, तो चाहे आप, अब वही बात है, चाहे आप ये चला लो चाहे आप ये चला लो, तो मैं दोनों तरीकों से आपको दिखा रहा हूँ। तो this is our first way, है ना। तो p का next is not equal to null से हम चल रहे थे, p one is equal to p कर लिया, p is equal to p का next, if p value is equal to five, तो ये सारी कहानी आपको करनी है। तो मैं इसको थोड़ा सा और ऊपर शिफ्ट कर देता हूँ, है ना। और यहाँ पे बेशक से आप ये भी चला सकते थे कि पी वैल या पी का next is not equal to null, है ना, यहाँ पे आप लिख सकते थे। मतलब क्या हुआ, डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप p value is equal to five करके ही बाहर आए, वो बात बराबर आई, होप आप समझ पा रहे होंगे। अच्छा जी, तो अब आप हम क्या कहेंगे कि अगर पी की वैल्यू फाइव नहीं निकली तब क्या करना है, आप, आप क्या बोल दोगे कि नोड नॉट फाउंड। एल्स में आप क्या कह दोगे, print F node not found. अच्छा, और ये सब शायद मैं आपको प्रीवियस उसमें भी बताना भूल गया, बट आप ये समझ पा रहे होगे जो भी पहला पांच आएगा उसके लिए सारी कहानी कर देगा, है ना। अगर आपको लास्ट वाले पांच पे करना है, जैसे मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था, वही सेम लॉजिक लगा करके आप आखिरी वाले पांच की भी कहानी कर सकते हो, ठीक है। और वही बात है, फैंसी फैंसी प्रोग्राम तो जितने मर्जी बना दो कि सेकंड पांच के लिए करना है, थर्ड पांच के लिए करना है एंड सो ऑन। तो सेकंड पांच के लिए करने के लिए पहली पांच वाली वैल्यू ले लेना और काउंटर सेट कर लेना, है ना। तो जब काउंटर की वैल्यू टू होगी तो उसके हिसाब से आप बढ़ा लोगे। मेरे ख्याल से इजी काम है, मैं ज्यादा बोल बोल के आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। और वो फिर वही बात है, वो कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग एंड सो वहां पे मैं शिफ्ट हो जाना होना नहीं चाह रहा, वो उधर शिफ्ट हो जाएगा। GATE में इतने मतलब ऐसे क्वेश्चंस नहीं आएंगे। ऐसे आप थर्ड फाइव के लिए भी देख सकते हो, फोर्थ फाइव के लिए भी देख सकते हो एंड सो ऑन। काउंटर चलाना, काउंटर से आप चेक करते जाना, हो जाएगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है ना। तो काउंटर की वैल्यू इनिशियली वन रखना, जैसे ही वो हो जाएगा तो काउंटर प्लस प्लस कर लेना, है ना। फिर काउंटर प्लस प्लस फिर से कर लेना, मतलब जब वैल्यू पांच मिलती है तो और नीचे चेक करते रहना कि if counter is equal to two, तो इसका मतलब क्या होगा कि हमारे पास वो सेकंड पांच है और उसकी, उसके लिए हम वो कर लेंगे जो भी करना होगा। I hope idea मैंने दे दिया, आप पकड़ गए होगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वो सब आप काम कर पाओगे, है ना। और GATE के लिए इतना रिक्वायर्ड नहीं है तो मैं इतना घुस नहीं रहा हूँ उसमें। चलो ठीक है बेटा, अब आ जाओ इधर, इधर हम कहाँ पे थे? हाँ जी, तो ये ये सब हम कर चुके हैं। ठीक है, हाँ जी, तो एल्स नोड नॉट फाउंड हो गया है ना। हाँ अच्छा, अब अब क्या बच रहा है इसमें, कोई बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस हमारे को देखना पड़ेगा कि अगर पहली ही नोड हुई और पहली ही नोड पे वैल्यू पांच हुई तो क्या करेंगे, वो वो कर पाता है कि नहीं कर पाता, और अगर एक ही नोड निकली तो क्या कर रहा है एंड सो ऑन, वो सब कहानी एक बार करके देख लेते हैं। हाँ जी, और इसमें मैंने ये चीज तो आपको दिखाई दी थी कि अगर लास्ट नोड की वैल्यू भी पांच होगी तो भी हमारे को दिक्कत नहीं है, आप सीधा बोलोगे कि पी वैल्यू इक्वल टू पांच है, जहाँ पे पी खड़ा है उसकी वैल्यू पांच है ना, हाँ जी, तो बस नोड आप बाहर निकल आओगे एंड सो ऑन, सारी कहानी कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अच्छा हाँ, अब बात ये उठती है कि अगर पहली नोड इटसेल्फ की वैल्यू पांच निकली तो आप क्या करोगे, है ना। तो मैं पहले यहीं पे देखता हूँ क्या होता है, फिर अगर मॉडिफिकेशन करने की तो हम कर लेंगे। तो हमने सबसे पहले देखा क्या, अगर फर्स्ट नोड इटसेल्फ फाइव हुआ तो आप ये करेंगे, पी की value is not equal to five था बट वो फाइव निकल आई है, तो आप बोलोगे कि P value equal to five yes, तो आप अंदर आकर के क्या बोलोगे, struct node star P one and so on. अब बट पी वन का नेक्स्ट करने की कोशिश करोगे, पी वन नल पे बैठा था, जो कि बहुत बड़ी मुसीबत हो जाएगी, बात समझ आ रही है? अगर फर्स्ट नोड इटसेल्फ में पाँच हुई वैल्यू तो ये कोड आपको लग रहा है चल जाएगा, बट ये नहीं चल रहा। Why it is not running? Because P1 null पे खड़ा है ना, ये बात समझो। अगर पहली नोड में ही पाँच हुआ तो P1 में तो बेटा नल है ना, और P यहाँ पे खड़ा था, है ना, तो आप नल में फिर फिर वही बात है, वो वो कर दोगे, क्या कहते हैं उसको, सेगमेंटेशन फॉल्ट हो जाएगा, है ना। तो मैं लिख देता हूँ, मैं लाइन नंबर भी लिख देता हूँ, से लाइन नंबर वन मैं बोलूँगा कि if first node itself has value 5 then segmentation fault at line number 1। ठीक है, फर्स्ट लाइन पे सेगमेंटेशन फॉल्ट हो जाएगा। तो बचने का तरीका क्या होगा? ऑफ कोर्स कोड अलग से बनाना पड़ेगा, तो आपको बोलना पड़ेगा स्टार्टिंग में ही कि इसी से ऊपर ही आप लिख लेना कि if p value double is equal to five, है ना, जब आपने फंक्शन को कॉल किया होगा तो वहां पे कोड चिपकाना पड़ेगा आपको। चिपका दूं? चलो यार एक मिनट लगेगा। Let me copy this slide, paste, हाँ यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो P1 is equal to null आपने कर रखा है, है ना। अच्छा चलो मैं इसी के ही इसी के ही ऊपर दिखा देता हूँ। मैं सीधा बस यहाँ लिखूंगा कि if p val double is equal to five, है ना। ये सब क्या हुआ होगा बेटा, इंसर्शन इन द इंसर्शन था ना, तो ये p क्या है, p वही पॉइंटर है, वो हमने फंक्शन कॉल किया होगा तो वहीं से मतलब p इनिशियली हेड को ही पॉइंट कर रहा होगा, बाय डिफॉल्ट ये हमारा चला है, है ना। बेशक से आपको लिखना तो लिख लेना, insert struct node star p, main से आपने यहाँ पे बस वो हेड की वैल्यू पास करी होगी, आई होप आप समझ पा रहे हो। तो पी और हेड एक ही जगह पे है, तो आपने सीधा बोल दिया कि पहली नोड की वैल्यू पांच है, तो if p value is equal to five तो आप क्या करेंगे, नोड बनाएंगे। और ये प्लीज अब मैं इसमें टाइम वेस्ट ना करूँ तो समझ गए होगे, मैं स्टेप्स लिख देता हूँ बस, है ना, थोड़ा सा टाइम बचाओ बेटा, नहीं तो लेक्चर्स फालतू के बहुत ज्यादा लंबे होते चले जाएंगे। हाँ जी, तो if p value double is equal to five तो मैं क्या लिखूंगा, step number one, make node, node बना लेना, उसका कोड आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो, है ना। ये ये रहा कोड, ये struct node star p two and so on, p two अपना पॉइंटर हो जाएगा उसके लिए। और फिर हम क्या करेंगे, पी का जो ये जो होगा पी पी टू पॉइंटर था ना, हाँ, तो पी टू का जो नेक्स्ट होगा, आप इमेजिन करो बस, आप अपने आप इमेजिन होगा, पी टू का next that will be equal to head. देखिए इंसर्शन एट द बिगिनिंग हो रही है ना, तो पी टू का जो नेक्स्ट होगा वो हेड हो जाएगा, और हेड अब किधर पॉइंट करने लग जाएगा, जहां पी टू पॉइंट कर रहा था, हेड इज इक्वल टू, ठीक है। ये काम करने से हमारा क्लियर हो जाएगा वो। और ये बस मैंने नोट बनाना आपको नहीं दिखाया है, तो बेशक से अगर आप चाहते हो तो मैं नोट भी दिखा देता हूँ, मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लगने तो दो मिनट ही है, कोड ही तो कॉपी पेस्ट करना है ताकि पूरा फर्स्ट क्लास कोड तो बन जाए, और बड़ा हो जाएगा ये, मुश्किल है। चलो कोशिश करता हूँ, अगर आता है पकड़ में तो देखते हैं क्या कुछ। उप्स, ये क्या हो गया भाई, ना इसको नहीं छेड़ते, छेड़ेंगे तो ये और ज्यादा ही वो करेगा।
लास्ट ट्राई है, ड्रैग क्लोनिंग, इसको छोटा करके लाते हैं एक बारी, पहले इसको करो छोटा। हाँ यहाँ हो गया है फिट। और ये वैल्यू, अच्छा हाँ वो भी तो करनी थी ना वैल्यू, गड़बड़ होगी भाई, हिल गया ये सारा ना, अब पूरा पकड़ में आएगा ये। हम्म, सारा ही हिल गया। कंट्रोल जेड करेंगे तो बात बनेगी क्या? नहीं बनेगी, हिल गया भाई, थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा आपको, है ना। तो ये जो था, बस ये जो कोड हमने लिखा है बेटा, ये क्या करेगा, ये बस नोड नहीं तैयार कर देगा, और पी का नेक्स्ट, पी टू का नेक्स्ट हेड है और head is equal to P two है। बस ये मैंने बोल दिया है, आप आई थिंक समझ पा रहे होगे। अब मैं कोशिश करूँ भी सही तो भी बेटा ये ऊपर नहीं जाएगा, है ना, नहीं जाएगा ये, अब पूरा ही हिल गया ये कोड। ओ वेरी गुड, हो गया, जाएगा कि नहीं? चलो मैं ऐसा करता हूँ, रिकॉर्डिंग का टाइम वेस्ट नहीं करता, मैं एक बार इसकी खुद से करता हूँ। फाइनली हो गया बेटा, इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। हाँ ये ठीक हो गया। अब हम क्या करेंगे, ये इफ वाली बात थी तो ये इफ की ब्रैकेट लगा करके यहाँ पे बंद करना, ठीक है। और फिर P one is equal to null and on, ये सारी कहानी इसके बाद चलेगी, तो हम इसको एल्स में डाल देते हैं, ठीक है। ब्रैकेट्स वगैरह प्लीज आप अपने आप लगा लेना। इफ में ये पूरा काम बंद हो गया कि अगर पी की वैल्यू इटसेल्फ पांच निकाले, मतलब पहले नोड पे ही पांच निकाले, तो ये सारी कहानी करके हम काम खत्म कर लेंगे। नहीं तो फिर हम एक नया पॉइंटर डिफाइन करेंगे, P one is equal to null कर लेंगे एंड सो ऑन। वो पूरा रफ काम मैं कर रहा हूँ, नहीं तो पूरा लिखता struct node star P one is equal to null and so on. आपको बस मैं लॉजिक समझा रहा हूँ, आप लॉजिक समझ पा रहे हो। बार बार बता रहा हूँ बेटा, मैं पूरा प्रोग्राम नहीं बना रहा हूँ, ठीक है, just to save the time. Okay हाँ जी, तो हमारे को दिक्कत थी तो वो हमने ये प्रॉब्लम भी अब सॉल्व कर दी है, है ना। अब इसमें प्लीज ये सब मैं करूंगा तो it will simply waste our time. ये मैंने आपको बता दिया है कि ये भी आप कर सकते हो और इसको आप यू कैन से एक्सपेंड और आगे कर सकते हो। तो पी का, पी की value is not equal to five and P is not equal to null, मतलब डायरेक्टली डायरेक्टली मैं पी को बिल्कुल लास्ट तक ले जाऊंगा, लास्ट से भी आगे ले जाऊंगा, है ना। और पी वन हमारा लास्ट नोड पे खड़ा हो जाएगा, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। बस सिर्फ और सिर्फ चेंज यहाँ पे ये आएगा कि पी की वैल्यू फाइव आप चेक नहीं कर सकते, आप सीधा बस यहाँ पे ये चेक करोगे कि P is not equal to null. I hope आप समझ पा रहे होंगे। तो यहाँ पे बस आपको क्या चेक करना होगा, P is not equal to null, ठीक है। तो सेगमेंटेशन फॉल्ट नहीं होगा हमारा, और बाकी तो सब एज इट इज चलेगा। मतलब यहीं से ही आप कोड कॉपी करके ले आओगे, है ना। ये, ये पूरा स्ट्रक्ट नोड और ये सब कुछ ऐसे ही एज इट इज आ जाएगा, ठीक है।
हाँ जी, वाइल लूप हो चुकी है, p is equal to p का next, if p is not equal to null, उसके बाद ये पूरा कॉपी पेस्ट। ओके, लो जी, हाँ तो अब देखो आराम से, अगर p is not equal to null हुआ, p अगर नल नहीं है, that means what, directly indirectly p की वैल्यू पाँच नहीं मिली है, तभी आप लूप से बाहर आए हो, ऐसे तो बाहर नहीं आए होगे। अच्छा जी, और उसके बाद फिर अल्टीमेटली आपने नोड तैयार करी एंड सो सब कुछ हो गया। हाँ, यहाँ पे भी वही टेंशन पैदा होगी कि अगर पहली नोड पे ही वैल्यू पाँच हुई तो ठीक है, अगर पहली नोड की वैल्यू इटसेल्फ फाइव हुई तो आप क्या, हाँ तो यहाँ पे मेरे ख्याल से ये चीज चल जाएगी, एक बार चेक करते हैं। P value is not equal to five था, तो अगर पी की वैल्यू फाइव आ गई है ना, स्टार्टिंग में पी की वैल्यू फाइव आ गई, तो आपने सीधा लूप तोड़ा, बाहर आए, आपने बोला क्या पी नल है, नहीं पी नल तो नहीं है, तो आपने नोड बनाई और पी टू की वैल्यू आपने ये टू डाली और पी टू का नेक्स्ट, हाँ, और P one is equal to P two, but वही बात है, पी वन का नेक्स्ट फिर यहाँ चक्कर तो आएगा अभी भी, है ना, क्योंकि पी वन का नेक्स्ट हमने लिख रखा है और पी वन में हमने नल डाल रखा था, that will create problem for us, again दिक्कत आएगी, है ना। तो फिर हम क्या करेंगे, हम्म, तो वही if else वाली कहानी करनी पड़ेगी, यहाँ से वही पूरा कॉपी करके आना पड़ेगा कोड, है ना। Let me copy this code, हाँ जी, तो यही चीज आपको यहाँ पे भी डालनी पड़ेगी, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। वही मेन से अपना हेड आया होगा और हेड की वैल्यू पी में आई होगी, और if p value is equal to हम बोल देंगे फाइव है, तो struct node star P two and so on, सारी कहानी हमारे को करनी पड़ेगी, क्यों, क्यों, क्योंकि अगर पहली वैल्यू ही पाँच मिल गई तो आप ऊपर से ये वही बात है ना, पी वन को नल करके आए थे और आप फिर यहाँ पे पी वन का नेक्स्ट कर रहे हो तो वही सेगमेंटेशन फॉल्ट आएगा। I hope आप समझ पा रहे हो कि मुझे ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। तो बस ये लेफ्ट और राइट वाले प्रोग्राम में फर्क सिर्फ इतना है कि ये बस एक स्टेप फालतू चल रहा है और कुछ नहीं। तो ये ज्यादा अच्छा नहीं है, ज्यादा अच्छा है क्योंकि ये एक स्टेप कम चल रहा है, है ना, इन द सेंस कि आप पी को यहाँ पे ला करके खड़ा कर दो ना, उसके आगे पी को क्यों बढ़ाते हो तुम, तो बिल्कुल लास्ट में खड़ा करना है तो पी का next not equal to null, है ना। और अगर बिल्कुल आगे से भी, मतलब इससे भी आगे ले गए तो पी वन लास्ट नोड पे आएगा और पी, पी जो होगा वो नल को, नल पे होगा। तो वो काम हमारे को करने की जरूरत भी नहीं होनी चाहिए थी। I hope आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है बेटा, बस डेट्स it. और ज्यादा मेरे ख्याल से मुझे इसको खींचने की जरूरत नहीं है। ये लॉजिक बहुत प्यारा था आजू बाजू वाला कि एक को आगे करो उसके पीछे रखो, फिर एक को आगे उसके पीछे एंड ऑन। तो आगे मैं गैप बढ़ा सकता था इनके बीच में, अगर अभी तो एक का गैप था, फिर दो का, तीन का, चार का, जितना चाहो उतना गैप करवा के मैं काम कर सकता हूँ। तो मतलब मैं ये भी कह सकता था कि, अ, in insertion, uh, before two nodes having value five, है ना, पाँच वैल्यू थी, उससे दो नोड पहले आपको इंसर्ट करके दिखाना है, तो उससे तीन नोड पहले करना है एंड ऑन। तो अभी तो हमने उससे जीरो नोड पहले इंसर्ट करा है, है ना, पाँच था तो उससे जस्ट पहले आपने नोड इंसर्ट कर दी। अब मैं क्या कहूँगा, उससे भी पहले आप यहाँ पे इंसर्ट करके दिखाओ, पाँच से इससे पहले। तो वही बात है, आपके पास आगे जो दो का गैप चल रहा था, इससे आप बहुत जल्दी काम करके आओगे, है ना। तो आप मतलब दो दो का गैप मेंटेन कर लेना, और क्या होगा।
बात समझ आ रही है मैं क्या करना चाह रहा हूँ? Let me show you that in the next slide. देखो बेटा, मैं ये कहना चाहता हूँ, linked list है हमारे पास, ये रेडी है, ठीक है। और सपोज कर लो मैं कहता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे वैल्यू पाँच है, तो आपको जो इंसर्शन करनी है ना वो यहाँ पे करनी है नई नोड की, ऐसे, ठीक है, मतलब बीच में एक नोड का गैप। तो वो कैसे चलाओगे? अब वो पूरा प्रोग्राम बनाने में तो मुझे पता है बहुत टाइम लग जाएगा, मैं ये काम नहीं, बस आपको लॉजिक समझा दूँगा। आप वही बात है, पी पॉइंटर यहाँ पे आएगा, पी पाँच पे खड़ा होगा, तो उससे एक से भी एक पहले यहाँ पे पी वन खड़ा होना चाहिए। तो मतलब दो दो का गैप मेंटेन करवाना चाहते थे आप। तो अल्टीमेटली आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले जब आप ये, ये सपोज कर लीजिए ये हेड है हमारे पास, ये हेड है, और इनिशियली वही बात है जब फंक्शन कॉल करोगे तो पी यहीं आएगा, और आप ना पी वन को भी यहीं लाओ। पहले हमने क्या किया था, P one P one null null रखा था, है ना, और उसके बाद फिर हम पी वन को पी करते जा रहे थे, हम आगे आगे बढ़ते जा रहे थे, लेकिन अब वो काम नहीं कर सकते ना, हम पी वन को पी करके आगे नहीं बढ़ पाएँगे। मैं अभी आपको समझाता हूँ, ज्यादा बोलूँगा तो टाइम वेस्ट होगा, मैं समझो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। पी वन पी दोनों को यहीं रखो, पी तो इनिशियली था ही था क्योंकि हमने फंक्शन कॉल किया था, पी वन को भी आप यहीं पे ले आओ। अच्छा, उसके बाद अब आप क्या करोगे, P is equal to P का नेक्स्ट करोगे ना, तो पी यहाँ पे आकर के खड़ा हो जाएगा, है ना, मतलब now P will come here, और उसका भी आप नेक्स्ट कर लो तो अल्टीमेटली पी कहाँ पे खड़ा हो जाएगा, यहाँ पे खड़ा हो जाएगा, ठीक है। हाँ, तो आपने क्या करा, P is equal to P का नेक्स्ट का भी नेक्स्ट कर लिया, तो पी इधर आकर के खड़ा हो गया और पी वन अपना वहीं खड़ा है। बस अब क्या टेंशन है, अब आपको क्या करना है, अब पी का ए नेक्स्ट नेक्स्ट लूप में पी का नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है, ऐसे पी वन का भी नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना, मतलब डायरेक्टली अब दो का गैप मेंटेन हो गया। अब क्या है, तो अब आप क्या बोलोगे, वाइल लूप में तो हम पी के हिसाब से चलेंगे ना, क्योंकि जब पी की वैल्यू पाँच आएगी तो वही रुकना है, तो आप वही बोलोगे पी का val is not equal to five, ठीक है, एंड एंड साथ साथ वो वही वो you can say अगर पाँच नहीं मिलता तो हम क्या बोलेंगे, वही पी का next is not equal to null, ठीक है, ताकि हम पी से बिल्कुल लास्ट नोड पे खड़े हो जाएँ, उसके आगे हम क्यों बढ़ाएँ, फालतू का टाइम पास क्यों करें, एक स्टेप पहले हम काम खत्म करेंगे। हाँ जी, तो यहीं पे ही बस अब आप क्या बोलोगे, P one is equal to P one का नेक्स्ट और P is equal to P का नेक्स्ट, बस। तो P भी एक एक स्टेप आगे बढ़ता जाएगा, P1 भी एक एक स्टेप आगे बढ़ता जाएगा। अब मजे की बात क्या थी कि P1, आ, P और P1 में आपने शुरू में दो का गैप रखा था, तो वही गैप हमेशा मेंटेन होता चला जाएगा, P आगे आगे बढ़ता जाएगा, P1 आगे इधर आएगा, है ना, फिर P1 और आगे, सॉरी P एक और आगे, फिर P1 भी एक और आगे, एंड सो ऑन चलता रहेगा। I hope आप समझ पा रहे होगे मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो P1 और P दोनों को इनिशियली यहीं रखना, अगर फालतू ज्यादा गैप मेंटेन करना तो ऐसे काम करना होता है, P1 और P दोनों को एक ही जगह पे रखो, P को आगे शिफ्ट कर दो और एक, एक और आगे शिफ्ट कर दो, और फिर आगे P1 को भी आगे आगे, P को भी आगे आगे, बस सो सिंपल।
ठीक है? आई होप आप समझ पा रहे हो। और यही काम हमने तो वैसे P1 में नल डाल के काम करके दिखाया था, नहीं तो आप एक का ही गैप मेंटेन करवाना है अगर तो आप उसके लिए भी यही लॉजिक फॉलो कर सकते थे। P1 और P दोनों को इनिशियली यहीं पे लाकर खड़ा कर दो और पहले ही P को आगे शिफ्ट कर दो, और P को आगे शिफ्ट करने के बाद फिर P आगे आगे एक एक बढ़ता जाएगा और P1 उसके पीछे पीछे एक एक आगे बढ़ता जाएगा। तो P1 is equal to P1 का next, P is equal to P का नेक्स्ट, एंड सो ऐसे चला लो, कोई फर्क नहीं है। हाँ वही बात है, फिर बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस आपको करना पड़ेगा, कहाँ पे क्या गड़बड़ा रही है एंड सो वो सब देखना पड़ेगा। मैं वो टाइम पास नहीं करना चाहता यहाँ पे, it will simply waste our time. ठीक है, लॉजिक मैंने आपको समझा दिया, तो अब आप समझ पा रहे होगे दो का गैप मेंटेन है तो फिर P1 यहाँ पे खड़ा होगा और P अपना पाँच पे खड़ा होगा, तो बस उसके बाद तो इंसर्शन आपको करनी आती है, उसमें तो कुछ है ही नहीं। तो directly indirectly insertion after a given node वाली बात ही बन चुकी है, क्यों? क्योंकि P1 हमारा इस नोड पे खड़ा, तो इसके पीछे हमारे को एक नई नोड डालनी है, वो हम डाल लेंगे, फालतू की बातें सारी। आई होप आप समझ पा रहे होगे मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है बेटा, बस बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस आप अपने आप करेंगे, लॉजिक मैंने आपको बेसिक समझा दिया कि क्या करा जा सकता है। ऐसे ही मैं कह सकता था कि insert a node having value two before three nodes having value five, है ना, तीन नोड पहले डालो एंड सो। अब फालतू की बात है, अब आप, आप समझ पा रहे हो, सब कर लोगे। ठीक है जी, डेट सेट, इससे ज्यादा मुझे और नहीं बोलना चाहिए, आपको बहुत अच्छे से लॉजिक सारा समझ में आ चुका है। तो इतना रखते हैं इस लेक्चर में, यहीं से आगे नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगा और आपको अब मैं नेक्स्ट लेक्चर से ऑफकोर्स इंसर्शन हमने पूरा कंप्लीट कर लिया, अब हम डिलीशन स्टार्ट करेंगे बेटा, डिलीशन ऑफ ए नोड। ठीक है, तो इनिशियली मैं आपको सिखाऊंगा स्टार्ट फर्स्ट नोड कैसे डिलीट करनी है, in deletion at the beginning, deletion at beginning, ये मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगा। ठीक है, तो हमने ट्रेवर्सल पूरा कंप्लीट कर लिया, इंसर्शन पूरा कंप्लीट कर लिया आज के लेक्चर में। अब हमारा डिलीशन बचता है, उसको मैं नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करूंगा। ठीक है बेटा, thank you so much, bye bye. Video अच्छे लग रहे हैं प्लीज लाइक करो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करो, बाय बाय। एक छोटा सा बेटा एरर हो गया था मुझसे, आई थिंक आप अपने आप नोटिस कर गए होगे, है ना। मैं एरो ही बना देता था ताकि आपको पता लग जाए। पहले p not equal to null check करना चाहिए था और बाद में p value not equal to five. ये सब बातें मैं पहले भी बहुत बार कर चुका हूँ, है ना। आई होप आप अपने आप से गेस कर गए होगे, बट फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, एक छोटी सी लॉजिकल मिस्टेक हुई है, क्योंकि अगर आप ये पहले p value not equal to five check करने की कोशिश करोगे तो ऑफकोर्स सेगमेंटेशन फॉल्ट आ जाएगा, है ना। क्योंकि जब आप लास्ट नोड पे खड़े होगे p वैल्यू पाँच तो नहीं होगी, तो आप p is equal to p का नेक्स्ट करोगे और ऊपर आओगे और आप देखोगे कि नल पे वैल्यू चेक करने की कोशिश करो, that will create a segmentation fault, है ना। क्योंकि हम p not equal to null check कर रहे हैं ना। आई होप आप समझ पा रहे होगे। ऐसे समझ लो, लास्ट नोड पे खड़े हो, लास्ट नोड पे खड़े होकर के आप देख रहे हो वैल्यू पाँच तो नहीं है, मैंने बोल दिया ठीक है, और p not equal to null, of course p null भी नहीं है, है ना। हम पी तो किसी नोड को पॉइंट कर रहा होगा, तो फिर अब आप क्या करोगे, p is equal to p का नेक्स्ट। तो फिर जब आप ऊपर आकर के चेक करोगे तो ऑफकोर्स नल पे हो गए आप, और आप चेक कर रहे हो कि p val is not equal to five, of course segmentation fault will occur, तो इन दोनों को इंटरचेंज कर लेना। सिमिलरली बेटा नेक्स्ट स्लाइड में भी यही गड़बड़ थी, तो आप प्लीज इन दोनों को इंटरचेंज कर लेना। P not equal to null पहले करना है आपको और p val not equal to five बाद में करना है। ऑफकोर्स मैं बार बार बता रहा हूँ, आप चेक कर गए होगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, आपको अपने आप से लॉजिकल मिस्टेक मेरी पकड़ में आ चुकी होगी, बट फिर भी मैंने आपको बता दिया ताकि किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट ना रह जाए। ठीक है, चलो शाबाश, ये सब चीजें देख लो, डेट्स इट. तो इतना रखते हैं, बाकी बातें नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Bye bye.
हेलो एवरीवन, अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है आप प्लीज़ वीडियोस को लाइक करते रहा करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर किया करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं और ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकूँ आप लोगों के लिए। और अगर आप मुझे डोनेशंस देना चाहते हो तो क्यूआर कोड आपको मिल जाएगा आप चैनल बैनर पे राइट हैंड साइड में ऊपर टॉप राइट में, अगर आप कंप्यूटर पे देख रहे हो तो टॉप राइट कॉर्नर में मिल जाएगा, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके डोनेशन जो भी देना चाहो वो दे सकते हो। डाउट्स की बहुत प्रॉब्लम रहती है स्टूडेंट्स को कि रियल टाइम डाउट्स हम सॉल्व नहीं कर पाते फटाफट से, जैसे चाहे आप पेड कोचिंग में हो चाहे आप फ्री पढ़ रहे हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप जहां से भी कुछ भी पढ़ रहे हो मुझे इसमें दिक्कत नहीं है। आप मेरा टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वहां पे आपके जो भी डाउट्स हैं आप पूछ सकते हो। बहुत ज्यादा एक्टिव ग्रुप है, बहुत सारे स्टूडेंट्स एक्टिव रहते हैं ग्रुप में, फटाफट से आपको रिप्लाई मिल जाएगा। लेकिन और अगर आप और ज्यादा मैनेज्ड वे में चलना चाहते हो, बहुत अच्छे से प्रॉपर मैनेज तरीके से कि डाउट्स अलग अलग हो, हम जैसे टीओसी का अलग चैनल हो, कंपाइलर का अलग चैनल हो, डिजिटल का अलग चैनल हो एंड सो ऑन, तो अलग चैनल वाइज चैनल हमने बना रखा है। बहुत अच्छा सा डिस्कॉर्ड सर्वर हमने मेंटेन किया है, है ना, एक स्टूडेंट ने बना करके दिया था, तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब कुछ फ्री है भैया ना, मैं किसी चीज के लिए पैसे चार्ज नहीं करता हूँ, everything is free of cost. Donation देना चाहते हो आप, मोस्ट वेलकम, आप दे सकते हो, बट ये सब चीजें मैं आप लोगों के लिए लाइफ टाइम फ्री रखूंगा। डिस्कॉर्ड सर्वर हो गया, टेलीग्राम चैनल हो गया और मेरा YouTube चैनल हो गया, everything will be free of cost. मैं अपने मुंह से कभी कुछ नहीं मांगूंगा आपसे, ठीक है। आप जो देना चाहते हो आप वो मुझे दे सकते हो। Okay, thank you so much, bye bye.